Hello दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर आए हैं श्री कृष्ण कन्हैया की प्यारी सी नगरी Vrindavan में, जहां के Nidhivan में आज भी भगवान श्री कृष्ण राधा रानी और बाकी गोपियों के साथ रासलीला करते हैं। जहां के प्रेम मंदिर की खूबसूरती को देखकर सभी भक्त दीवाने हो जाते हैं और जहां बांके बिहारी मंदिर है जिसमें हर साल लाखों श्रद्धालु दर्शन करने आते हैं। दोस्तों वैसे तो Vrindavan में बहुत सारे मंदिर है जिनमें लोग दूर दूर से दर्शन करने आते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम आपको Vrindavan के आठ सबसे प्रमुख और सुंदर मंदिरों के बारे में बताएंगे, जिनके दर्शन आप एक ही दिन में बड़े आराम से कर लोगे। और जब आप Vrindavan के दर्शन करने आओ तो आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो और आप अच्छे से अपने कृष्ण कन्हैया की नगरी के दर्शन कर सको। इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों सबसे पहले नंबर पर आता है Vrindavan का सबसे प्रमुख मंदिर श्री बांके बिहारी मंदिर, जिसमें कृष्ण भगवान के बाल रूप के बहुत ही भव्य दर्शन होते हैं। यहाँ कृष्ण भगवान की स्वयं प्रकट मूर्ति है जो स्वामी हरिदास जी को Nidhivan में मिली थी और फिर उन्होंने इस मूर्ति की स्थापना बांके बिहारी मंदिर में करवाई थी। बांके बिहारी के दर्शन करने के लिए हजारों लोग रोज इस मंदिर में आते हैं, इसलिए इस मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ हमेशा होती है और दर्शन भी बहुत मुश्किल से होते हैं। लेकिन बांके बिहारी जी के दर्शन और उनकी एक झलक देखने के लिए लोग बहुत बेकरार रहते हैं। आप भी इस मंदिर में दर्शन जरूर करें, आपकी सारी मनोकामनाएं बिहारी जी जरूर पूरी करेंगे। दोस्तों दूसरे नंबर पर आता है Nidhivan, जहां भगवान श्री कृष्ण आज भी राधा रानी और बाकी गोपियों के साथ रासलीला करते हैं। Vrindavan जाने वाले हंड्रेड परसेंट श्रद्धालु Nidhivan में दर्शन करने आते हैं। Nidhivan में बहुत सारे तुलसी के पेड़ है और माना जाता है कि रात के समय ये सब पेड़ गोपियां बन जाती है और राधा कृष्ण के साथ रासलीला करती है। यहाँ पर रात के समय कोई नहीं रुकता और यहाँ के पुजारी भी रात को यहाँ से चले जाते हैं। Nidhivan के परिसर में बहुत से मंदिर है जिनमें दर्शन करके आपको बहुत सुकून मिलेगा। दोस्तों आप जब भी Vrindavan आए तो Nidhivan के दर्शन जरूर करें, आपको यहाँ पर दर्शन करके बहुत आनंद आएगा। Nidhivan में रंग महल है जिसके बारे में मान्यता है कि रोज रात यहाँ पर राधा और कृष्ण रास रचाते हैं। रंग महल में राधा और कृष्ण के लिए रखे गए चंदन की लकड़ी के पलंग को शाम सात बजे से पहले सजा दिया जाता है। पलंग के बगल में एक लोटा पानी, राधा रानी के श्रृंगार का सामान और साथ में पान की थाली रख दी जाती है। और रंग महल के दरवाजे सुबह पाँच बजे खुलते हैं। उस टाइम यहाँ का बिस्तर अस्त व्यस्त मिलता है और पानी का लोटा भी खाली होता है और पान भी चबाए हुए मिलते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं तीसरे मंदिर के बारे में। दोस्तों तीसरे नंबर पर आता है Vrindavan का सबसे खूबसूरत मंदिर Prem Mandir, जिसमें कृष्ण भगवान की संपूर्ण लीला दर्शाई हुई है। सफेद संगमरमर के पत्थर से बना Prem Mandir बहुत ही अलौकिक है। यहाँ आपको कालिया नाग, गोवर्धन पर्वत, पूतना का वध, माखन की चोरी जैसी बहुत सी सुंदर सुंदर झांकियां देखने को मिलेगी। इस मंदिर को बनाने में ग्यारह साल का समय लगा था और इसको बनवाने में सौ करोड़ से अधिक धनराशि खर्च हुई थी। आपको यहाँ पर दर्शन करके बहुत अच्छा लगेगा।
दोस्तों, मेरी आपको एक एडवाइस रहेगी कि आप प्रेम मंदिर के दर्शन करने शाम के समय आए, क्योंकि शाम के समय प्रेम मंदिर की सभी लाइट्स ऑन कर दी जाती है, जिससे प्रेम मंदिर की खूबसूरती में चार चांद लग जाते हैं और यहाँ की सुंदर सुंदर झांकियाँ भी कलरफुल लाइट से जगमगा जाती है। दोस्तों, चौथे नंबर पर आता है Vrindavan का एक और प्रमुख मंदिर इस्कॉन टेम्पल। यह मंदिर विदेशी श्रद्धालुओं के लिए मशहूर है। सारे विदेशी श्रद्धालु यहाँ हरे कृष्णा हरे रामा का जाप करते हैं और भजन कीर्तन करते हैं। यह मंदिर Vrindavan के खूबसूरत मंदिरों में शामिल है। यहाँ कृष्ण भगवान और बलराम दाऊ के दर्शन आपको होते हैं। इसके अलावा यहाँ आपको भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की बहुत सी सुंदर सुंदर मूर्तियाँ देखने को मिलेगी। इस मंदिर में आपको बहुत शांति की अनुभूति होगी और यहाँ आने वाले सभी श्रद्धालु राधे राधे की भक्ति में लीन हो जाते हैं। दोस्तों, पांचवें नंबर पर आता है Vrindavan का Vaishno Devi Mandir. यह मंदिर माता वैष्णो देवी को समर्पित है। यहाँ माता रानी की बहुत विशाल प्रतिमा बनी हुई है और यहाँ आपको माता रानी की गुफा देखने को मिलेगी, जिसके अंदर एक बहुत बड़ा हॉल बनाया हुआ है, जिसमें सफेद संगमरमर के पत्थर लगाए हुए हैं। यह मंदिर बहुत ही सुंदर लगता है। यहाँ बहुत सी प्रतिमाएं बनाई हुई है और माता रानी का मंदिर भी बनाया हुआ है। आप इस मंदिर के दर्शन करने जरूर आए, यहाँ आपको बहुत अच्छा लगेगा। छठे नंबर का मंदिर है Vrindavan का Radha Raman Mandir. इस मंदिर में भगवान श्री कृष्ण की स्वयं प्रकट मूर्ति विराजमान है। यहाँ भी बहुत से श्रद्धालु दर्शन करने आते हैं। आप भी Radha Raman Mandir के दर्शन जरूर करें, नहीं तो आपकी Vrindavan की यात्रा अधूरी मानी जाएगी। इस मंदिर में भगवान श्री कृष्ण के बहुत ही भव्य दर्शन होते हैं। यहाँ दर्शन करके आपको बहुत शांति की अनुभूति होगी। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं सातवें नंबर के मंदिर के बारे में। दोस्तों, सातवें नंबर पर आता है Vrindavan का राधा वल्लभ मंदिर। यह मंदिर Vrindavan के सबसे प्राचीन मंदिरों में से एक है और इस मंदिर को श्री हरिवंश महाप्रभु जी ने बनवाया था। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण की बहुत सुंदर प्रतिमा स्थापित है। इस मंदिर के दर्शन करने बहुत जरूरी होते हैं। Vrindavan आने वाले मैक्सिमम टूरिस्ट यहाँ पर दर्शन करने आते हैं। आप भी यहाँ पर दर्शन जरूर कीजिएगा। राधा वल्लभ लाल जी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। दोस्तों, अब हम बात करते हैं आठवें नंबर के मंदिर के बारे में। आठवें नंबर पर आता है श्री राधा दामोदर मंदिर। यह मंदिर भी Vrindavan के प्राचीन मंदिरों में से एक है। इस मंदिर की स्थापना पाँच सौ साल पहले हुई थी। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी दामोदर रूप में विराजमान है। यह मंदिर बहुत ही भव्य मंदिर है। इसमें दर्शन करके आपको बहुत सुकून मिलेगा और ऐसा माना जाता है कि राधा दामोदर मंदिर की चार परिक्रमा करने से आपको गोवर्धन पर्वत की परिक्रमा करने का फल मिलता है। बहुत ही सुंदर और निराला मंदिर है। आप इस मंदिर में दर्शन जरूर करें। दोस्तों, Vrindavan में और भी बहुत सारे मंदिर है जिनमें आप दर्शन जरूर करना। इस वीडियो में हमने आपको Vrindavan के आठ मंदिरों के बारे में बता दिया और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दे ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राधे राधे।